Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मटन keema kabab. तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
ये देखिए, मैंने आधा के जी मटन keema ले ली हूँ और मैं इसे अच्छे से वॉश कर दी हूँ। अब मैं इसमें एक स्पून मिर्च पाउडर डालूँगी, थोड़ा सा इसमें हल्दी पाउडर डालना है, एक स्पून धनिया पाउडर डाल रही हूँ, थोड़ा सा लहसुन और अदरक का पेस्ट डाल दी हूँ, एक स्पून के करीब है, हाफ स्पून नमक ऐड कर रही हूँ और
दो हरी मिर्च ली हूँ और इसे मैंने कट करके इसमें डाल दी हूँ। और ये ब्राउन कलर का प्याज है, इसे मैं डाल दी हूँ और ये डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। एक स्पून भुना हुआ जीरा पाउडर डाल रही हूँ। अब ये सबको अच्छे से मिक्स करके और दो घंटे के लिए फ्रिज में रखना है। मैं थोड़ा सा पुदीना पत्ता यहाँ पे ली हूँ और थोड़ा सा धनिया। अब मैं इसे एक बॉल में निकाल रही हूँ ऑनियन और हरी मिर्च, थोड़ा सा धनिया पत्ता को। अब थोड़ा सा इसमें नमक डाल के अच्छे से इसे मिक्स कर देना है।
दो घंटे के बाद मटन keema को मैंने फ्रिज से निकाल ली हूँ। अब मैं इसमें प्याज में डाल दूँगी और इसमें बेसन ले रही हूँ, चना का जो बेसन होता है भुना हुआ, वही मैं यहाँ पे फोर स्पून ऐड कर रही हूँ और इसे अच्छे से मिक्स कर देना है।
देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब मैं इसका टिक्की बना ली हूँ, देख सकते हैं आप। आप कोई सा भी शेप दे सकते हैं, मैं राउंड शेप दी हूँ। और इस
oil मेरा हीट हो चुका है। अब मैं इसमें एक एक करके kabab को डालूंगी।
मैं इसमें टिक्की डाल दी हूँ। अब मैं इसे फ्राई करूँगी अच्छे से मीडियम टू हाई फ्लेम पे। और ये देखिए मैंने पलट दी हूँ दो मिनट और मुझे इसे पकाना है। देख सकते हैं कलर इसका कितना अच्छा आया है, गोल्डन कलर। आप सभी टिक्कियों, सभी kabab को इसी तरह से फ्राई कर लीजिएगा। keema kabab फ्राई हो चुका है। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे keemai Kabab को अच्छे से फ्राई कर ली हूँ और ये देखिए इसका कलर कितना अच्छा आया है। अब चटनी के साथ इस kabab को खाइए, बहुत ही मज़े का लगेगा। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट में बताइएगा। अब मैं इसके ऊपर थोड़ा सा पुदीना के पत्ते से गार्निश कर रही हूँ। और आप लोग मेरे वीडियो को लाइक शेयर भी कीजिएगा, फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ, रिलेटिव के साथ, सभी के साथ शेयर कीजिएगा मेरे वीडियो को। और वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करिएगा, नए हो तो सब्सक्राइब भी करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।